तो दोस्तों मैं आज explain करने वाली हूँ एक environmental horror movie को जिसका नाम है Unearth इस movie की IMDb rating है 5.3 stars out of 10 So let's start the video Movie के starting में हम देखते हैं Christina Dolan को जो एक river की साइड पर fishing करते वे photographic कर रही थी Christina हमें यहाँ थोड़ी परिशान भी दिखाई देती है Christina वरिवर से घर जाती है जहाँ उसके stepdad Tom उसकी grandmother Catherine और mom Aubrey उसके साथ farm पर जाने के लिए उसका wait कर रहे थे Christina के father की death हो गई थी और उसकी mom ने दूसरी शादी की थी जहाँ उसके stepdad Tom Christina को कुछ खास पसंद नहीं करते थे अब सब लोग farm पर जाने लगते हैं जहाँ रास्ते में उनको उनका neighbor George Lomak मिलता है जो उनसे थोड़ी बात करता है और आगे चला जाता है George का अपनी wife Jill से काफी time पहले divorce हो गया था और George नहीं अपने बच्चों को पाला था George के दो बेटियां थी Heather और Kim जहाँ Kim की recently ही एक बेटी हुई थी जिसका नाम Reese है Tom और George एक दूसरे के परूसी थे और वो दोनों ही farmers थे जो अपनी farming पर ही पूरी तरह से depend थे farming के साथ साथ George अपनी garage पर mechanic का काम भी किया करते थे George घर आता है जहां वो और Kim Reese के साथ खेलते हैं और Kim अपने college चली जाती है as वो अभी teenager ही थी अब घर पर रात को Catherine, Tom और Aubrey बात कर रहे होते हैं जहां Catherine news पढ़ती है कि लोग अपनी अपनी जमीनी gas station के लिए दे रहे थे और Catherine को इस news पर गुसा आ जाता है अपनी घर पर George अपनी ex-wife जिल से थोड़े पैसो की help मांगता है क्योंकि George enough money earned नहीं कर पाता था बड़ जिल से उसकी बहस हो जाती है किम भी अपनी mom के careless behavior से खुश नहीं थी as वो भी जिल को पसंद नहीं करती थी अब रात को George garage पर एक car repair कर रहा होता है और दूसरी और Christina भी अपने photos को develop कर रही थी next morning George की garage पर अपनी car उठाने एक lady आई होती है जिसको George बताता है कि उसने car में कुछ और problems को भी ठीक कर दिया है George उस lady से repairing charge मांगता है बट वो lady उसको बहुत ही कम पैसे देती है जो George को लेने परते हैं और वो कुछ नहीं कर पाता दूसरे scene में Catherine अपना tractor ठीक कर रही होती है जहां Tom भी उसकी help कर रहा था टॉम यहां पर Catherine को अपनी जमीन बेचने की सलाह देता है जहां Catherine उस पर गुसा करती है और उसको मना कर देती है Christina और Aubrey आपस में बात कर रही थी जहां Aubrey टॉम के behavior से खुश नहीं थी और Christina को भी पसंद नहीं करती थी रात को Christina एक बार में drink कर रही होती है और वहां George आता है Christina George के पास जाती है और वो दोनों intimate होने लगते हैं सुबे George घर आ जाता है जहां उसकी बड़ी बेटी Heather जो कुछ काम से बाहर गई वी थी वो वापस आ गई थी वो तीनों थोड़ी बाते करते हैं जहां Heather घर का काम करने लगती है और Kim College चली जाती है George फिर से कॉल पर अपनी किसी फ्रेंट से पैसो की हल्प मांग रहा था क्योंकि उसकी financial condition बहुत खराब थी शाम को George से मिलने एक gas company का employee आता है जो George से उसकी जमीन के बारे में बात करता है जहां George अपनी जमीन lease पर देने के लिए ready हो जाता है वो employee Catherine के पास भी जाता है जहां Catherine उसको गुस्सा करके भगा देती है थोड़े देर बात George के घर पर Christina आती है जहां उसको Heather भी मिलती है Christina उन दोनों को डिनर के लिए invite करके वहां से चली जाती है डिनर के टाइम सब लोग आपस में बात कर रहे होते हैं जहां Tom और Catherine George से उसकी जमीन के बारे में बात करते हैं Tom George को 200 डॉलर पर एकर ओफर करता है जिस पर George अगरी नहीं होता क्योंकि उसको 1200 डॉलर पर एकर उसका ओफर आया था गैस कमपनी से George उन लोगों से बोलता है कि उसकी जमीन कम कीमत वाली जगे पर है जहां उसको ज्यादा प्राइस मिल रहे है तो वो अपनी जमीन गैस कमपनी को ही देगा और वो वहाँ से चला जाता है नेक्स सीन में George और Heather आपस में बात कर रहे थे कि उनको पैसे बचाने चाहिए और वो कर्ण में डूबते जा रहे थे हैदर वहाँ से नाराज होकर अपने रूम में चली जाती है और वो रूम में एक ब्लीड से अपने पैर पर एक कट लगाती है हम हैदर के पैर पर और भी कर्ण को नोटिस कर पा रहे थे ऐस वो अपनी टेंशन को एक कर्ण से ओवरकम करने की कोशिश कर रही थी नेक्स डे जोर्ज फार्म जाता है जहां उसको क्रिस्टीना मिलती है और वो दोनों इंटिमेट होने लगते हैं क्रिस्टीना यहाँ पर जोर्ज की पिक्चर क्लिक करती है जोर्ज क्रिस्टिना से पूछता है कि वो अपनी फोटोस को कहीं भेज रही है जिस पर क्रिस्टिना बताती है कि वो अपनी फोटोस को अलग-अलग सिटीज में भेज रही थी ताकि वो ऐस अ फोटोग्राफर अपनी करियर शुरू कर सके नेक्स सीन में हम जॉर्ज को देखते हैं जो अपने फार्म से अपने नाम का बोर्ड हटा रहा था और गैस कंपरी ने उसके जमीन लीज पर ली थी और गैस स्टेशन का काम शुरू हो चुका था वहीं रात को क्रिस्टीना चुपके से फोटो एजिंसी को अपनी फोटो भीजने के लिए पोस्ट बॉक्स में डाल रही थी नेक्स सीन में हम देख पाते हैं कि सब लोग एक मेले में जाते हैं सब लोग मैच देख रहे थे और कैदरिन अपने एक नेवर अर्लियर्स के साथ बैट कर बात कर रही थी और वो जॉर्ज को देखकर बहुत गुस्सा होती है और क्रिस्टीना और टॉम को गुस्सा करके घर भेज देती है घर पर ओबरे और किम थे जहां ओबरे रीस के साथ खेल रही थी और कैदरिन घर आने पर किम को भी गुस्सा करके भगा देती है नेक्स्ट मॉर्निंग कैदरिन रोड पर खड़ी होकर गैस कंपनी के ट्रक्स को आता हुआ देखती है जो उसको अच्छा नहीं लगता अब कहानी एक साल आगे जाती है जहां अब जोर्ज की जमीन पर गैस स्टेशन लग चुका था और अंडर ग्राउंड में गैस की सर्चिंग चालो हो गई थी हम यहाँ जमीन के नीचे एक अजीब से प्लांट को भी देखते हैं जिसके अंदर से वाइट कलर का ग्ल्यू जैसा लिकवर्ड भी निकल रहा था जोर्ज के घर पर किम पढ़ाई कर रही होती है जहां गैस स्टेशन से बहुत सारी धूल घर में आ रही थी और हैदर विंडो बंद कर लिती है अगले सीन में क्रिस्टीना जंगल के एक ट्री हाउस में जाती है जहां उसको हैदर मिलती है वो दोनों आपस में बात करती है जहां हैदर पताती है कि अभी वो लोग करज में डूबे हैं क्योंकि अभी उनको खुती सारे पैसे पे करने पर रहे हैं और कंपनी से रोयल्ट तक पानी भरता भी देखते हैं जिससे surface water effect हो रहा था Catherine Christina से बात करते वे बोलती है कि वो Christina के नाम अपनी जमीन कर देती ताकि Christina farming के काम देख सके बट Christina मना कर देती है as उसका farming में co-interest नहीं था Catherine यहाँ Christina को ही जमीन देना चाहती थी क्योंकि अगर वो Tom को देगी तो Tom जमीन को बेच देगा और Catherine अपनी जमीन और farming से बहुत प्यार करती थी तो वो ऐसा होनी नहीं देना चाहती थी Catherine Christina को समझाने की कोशिश भी कर रही थी घर पर Tom और Aubrey कार रिपेर कर रहे थे जहां गलती से Aubrey के हाथ पर चोट लग जाती है घर आगर Aubrey अपने हाथ पर bandages लगाती है और Tom से बोलती है कि वो अभी काम नहीं कर सकती बट Tom उसको बोलता है कि उसकी चूट जल्दी ठीक हो जाएगी हैदर के घर पर हैदर नोटिस करती है कि उसके घर पर बहुत ही जादा धूल आती थी जो उसके घर में सब जगे जमा होने लगी थी रात को क्रिस्टीना जॉर्ज से मिलने उसके रेस्ट्रॉपे जाती है जहां जॉर्ज ने नियू जॉइन किया था बर जॉर्ज बिजी होता है और क्रिस्टीना वहां से गुस्से में वापिस आ जाती है नेक्स टे आबरी पानी भरते वे एक गाना गुनगुना रही थी जहां उसको अब ऐलर्जी के सिम्टम्स लग रहे थे जिसको वो इगनोर कर देती है दूसरी और फार्म पर टॉम कैदरिन और क्रिस्टीना कॉर्प कलेक्ट कर रहे थे जहां कैदरिन को वोमिट होने लगती ह है बट वो भी इस चीज को इगनोर कर देती है रात को क्रिस्टीना कैदरिन को अपने आप से बात करते हुए देखती है और साथ ही कैदरिन और आबरी की कफ भी बढ़ रही थी अगली सुबह कैदरिन हैदर से मिलती है और उससे बोलती है कि उसको बिजनेस करना चाहिए औ बट हैदर उसकी बातों को इगनूर कर देती है कैदरिन हैदर से ये भी बोलती है कि वो क्रिस्टीना के साथ उसके रिलेक्शनशिप के बारे में जानती है और उन दोनों को साथ में अपने फाम्स देखने चाहिए बट हैदर उसकी बातों से परिशान होकर घर आ जाती है घर लिखा था कि उस जगे पर gas नहीं है और company वहाँ से gas plant हटा रही है gas plant के transport और cleaning का cost भी जॉर्ज को ही पे करना होगा जिसके बारे में terms and condition में भी लिखा था ये सुनकर सब लोग बहुत परिशान हो जाते हैं और किम रोते हुए room से बाहर चली जाती है Heather नहाते हुए अपनी और क्रिस्टीना के किस के बारे में याद करती है और अपने पैर पर एक cut लगाती है रात को Catherine आउट हाउस में काम कर रही होती है जहां उसकी तब्यत अचानक से बहुत खराब हो जाती है और वो अपनी बाड़ी पर एक बढ़ा सा घाव देखती है जिसके अंदर से कोई चीज ग्रो हो रही थी वही घर पर क्रिस्टीना के रूम में जाती है जहां उसको अपने सारे फोटोस मिलते हैं जो उसने फोटो जजनसे को भेज़े थे एस कैदरिन ने कभी क्रिस्टीना की फोटोस को पोस्ट होने ही नहीं दिया था क्रिस्टीना को इस पर बहुत गुसा आता है और वो कैदरिन को गुसे में ढूनने लगती है वहीं दूसरी और कैदरिन जंगल में रिंग रही थी जिसके शरीर से अजीब तरह के प्लैंट बाहर आ रहे थे सुबह क्रिस्टीना और ओबरी घर के बाहर बैठे होते हैं जहां अब ओबरी की तब्वेद भी बहुत बिगड़ जाती है अब कुछ टाइम बार टॉम हेदर और क्रिस्टीना फार्म में कैदरिन को ढून रहे थे जहां उनको कैदरिन नहीं मिलती घर पर किम रीस को पानी पिलाने की कोशिश करती है बट रीस पाने नहीं पी रही थी किम अब खुद पानी पिकर देखती है जहां उसको पानी का टेस्ट बहुत अजीव लगता है दूसरी और हैदर क्रिस्टीना की फोटो लैब में जाती है जहां उसको जोर्ज और क्रिस्टीना की इंटिमेसी वाली फोटो भी मिल जाती है जिससे हैदर को क्रिस्टीना पर बहुत गुसा आता है वहीं किम रीस के साथ खेल रही होती है जहां हम रीस की बॉड़ी पर भी कुछ मार्क्स नोटिस करते हैं और रीस किम पर वामिट भी कर देती है किमरी इसको साफ करती है और आबरी अपने घाओ की पट्टी हटा कर देखती है जहां उसका घाओ और भी जादा बढ़ गया तक कम होने के वज़ाए अब जोर्ज अंदर में स्यूसाइट करने के लिए जाता है और हैदर क्रिस्टीना के पास आकर उससे सवाल करने लगती है अपने डैड और उसके अफ़ेर्स के बारे में वो दोनों वहाँ पर लड़ने लगती है जहां उनको एक गन शॉट सुनाई देता है जो जो जोर्ज का था पर जोर्ज खुद को शूट नहीं कर पाया था आबरे घर पर होती है जहां उसको अब बहुत ज़्यादा अलर्जी हो जाती है और वो चीकते चीकते अपना सर बे हैसूस हो रहा था जंगल में टॉम क्रिस्टीना और एक पुलिस ओफिसर के लिए सर्चिंग कर रहे होते हैं और उनको कैदरन मिल जाती है जिसके अंदर से बहुत सारे प्लैंट्स हो गए थे और वो प्लैंट्स टॉम और पुलिस ओफिसर के ऊपर फर जाते हैं जिससे उन के अंदर का लिकवर्ड उन दोनों के उपर गर जाता है और क्रिस्टीना ये सब देख कर डर जाती है और वहाँ से भाग जाती है जौर्ज के घर पर किम अब रीज के पास जाती है जहां उसको रीज की बॉड़ी खून से लत्पत और सड़ी भी मिलती है किम रीज को उठाती है और रीस की बाड़ी बिखर कर जमीन पर गर जाती है जॉर्ज किम के पास आता है और किम अब चीकते चीकते रोने लगती है घर पर आबरी भी आ जाती है जो हैदर को शूट करने लगती है बट हैदर छुप जाती है अबरी अंदर आकर जॉर्ज को शूट करने की कोशिश क बट हैदर आकर आबरी को पीछे से बैट से मारने लगभी है बट एक गोली की म को लग जाती है जॉर्ज कीम को लेकर होस्पिटल जाने लगता है और कार में बैटते ही उसकी भी तब्यत खराब हो जाती है और वह बाहर निकलाता है। जॉर्ज की आवास से उसका नेवर अर्ल बाहर आ जाता है जिसको जॉर्ज चोक करके मार देता है। अब तक क्रिस्टीना पे वहाँ भाग कर आ गई थी जिसको हैदर मिलती है। हैदर और क्रिस्टीना एक रूम में चिपी होती है जहां टॉम आता है और टॉम के अंदर से भी फ्लैंट्स निकल रहे थे और क्रिस्टीना टॉम को शूट करके मार देती है। क्रिस्टीना कार से भागने की कोशिश करती है और कुछ दूर फील्स पर पहुँच जाती है जहां वो बेहोश हो जाती है थोड़े दिर बाद होश आने पर क्रिस्टीना घर पहुँच जाती है अब कुछ दिन बाद सब ठीक हो जाता है और क्रिस्टीना अपने फाम का काम द देखने लगी थी साथ ही साथ वो अपनी फोटोग्राफिक को भी कंटिन्यू कर रही थी मूवी के एंडिंग सीन में हम क्रिस्टीना को बैठा हुआ देखते हैं जिसको अपने नेक पर एक घाउ फील होता है जिससे वो घबरा जाती है और ये मूवी यही पर खतम हो जाती है तो दोस्तों ये थी अन अर्थ मूवी की कहानी तो ये एक तरह की एन्वामेंटल हॉरर मूवी है जहां पर कॉंसेप्ट थोड़ा सा डिफरेंट है जहां पर हमको ये दिखाया गया है कि आजकल फार्मिंग की जो कीमत और वैल्यू है वो बहुत ही जादा कम होती जा रही ह कुछ लोग पैसो की लालच में जमीन जो की सोना होती है उसको बेचते जा रहे हैं इस मूवी के अंदर जो डिजीज दिखाए गई है और जो प्लांट्स लोगों पर ग्रो हो रहे हैं वो एक मेटाफर है कि अगर आप अपनी जमीन की वैल्यू नहीं करेंगे तो मदर अर् तो उमीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी तो मैं आपको मिलती हूँ नेक्स वीडियो में तिल देन गुद्बाई